आप देख रहे हैं लाइव सेवन।
नमस्कार, लाइव सेवन विशेष में आपका स्वागत है। मैं हूं ज्ञान रंजन। विशेष में आज हम चर्चा करेंगे सीता के रास्ते में कल्पना बनी रोड़ा। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर कल्पना क्यों रोड़ा बन गई। भाई वहां से तो झारखंड मुक्ति मोर्चा के नलिन सोरेन चुनाव लड़ रहे हैं, सीता सोरेन भाजपा की प्रत्याशी हैं, तो रोड़ा आखिर कल्पना सोरेन कैसे बन रही है, ये हम बताएंगे कि किस तरह से कल्पना सोरेन अपनी ही जेठानी के लिए छोटा मोटा रोड़ा नहीं, बहुत बड़ा ब्रेकर बन गई हैं। अब आलम यह है कि मोदी की गारंटी के बाद भी जिस तरह से कल्पना सोरेन चट्टान की तरह दुमका में खड़ी हो गई हैं, और वो भी उसके खिलाफ जो उनके घर की ही हैं, उनकी बड़ी जेठानी हैं, उनके खिलाफ वो चट्टान की तरह खड़ी हैं। और एक तरह से जो दृश्य आ रहा है, क्योंकि अब चुनाव में महज जो है सो आज 29 तारीख हो गए, कल 30 तारीख के शाम 5 बजे से चुनाव प्रचार बंद हो जाएगा, 1 जून को वहां पर मतदान होने हैं। और इस बीच जो चीजें सामने आ रही हैं, जो वहां से रिपोर्ट आ रहे हैं, वो रिपोर्ट पूरी तरह से कह सकते हैं कि झारखंड मुक्ति मोर्चा को अपर हैंड में दिखा रहा है। यानी अगर ये कहा जाए कि कल्पना के चट्टान के तरह खड़े होने से सीता सोरेन की हवा टाइट दुमका में हो गई है तो अतिशयोक्ति नहीं होगी। इसमें कोई दो राय नहीं है कि सीता सोरेन भी अपनी तरफ से पूरी पुरजोर कोशिश कर रही है कि जो दायित्व भाजपा में जाने के बाद भाजपा के राष्ट्रीय नेतृत्व ने, केंद्रीय नेतृत्व ने उनको दिया, कैंडिडेट की घोषणा होने के बाद भी सुनील सोरेन के नाम को काटकर सीता सोरेन को वहां से कैंडिडेट बनाया गया, तो एक बड़ी जिम्मेवारी भारतीय जनता पार्टी ने दी और बड़ी बड़ा मतलब एक तरह से कहें तो वहां पर रिस्क भी भारतीय जनता पार्टी ने लिया है, क्योंकि अगर आप दुमका के इतिहास को देखेंगे तो वो इतिहास बताता है कि वहां पर चमक अगर सबसे ज्यादा किसी की रही है वो झारखंड मुक्ति मोर्चा और झारखंड मुक्ति मोर्चा के सुप्रीमो दिसोम गुरु शिबू सोरेन की रही है। और यही वजह है कि उस सीट पर अगर कहा जाए तो झारखंड मुक्ति मोर्चा के लिए ही नाक की लड़ाई हो गई है। और यही वजह है कि लगातार कल्पना सोरेन जैसे ही तृतीय चरण का चुनाव खत्म हुआ झारखंड का और चौथे चरण का चुनाव दुमका में होना है, कल्पना सोरेन पूरी तरह से कमान संभाल ली है संथाल का। संथाल की तीनों सीटों को वो रौंद रही हैं, कई सभाएं कर रही हैं, कई नुक्कड़ सभाएं कर रही हैं, लोगों से मिल रही हैं जा जा करके।
वहीं दूसरी ओर देखें तो सीता सोरेन को न सिर्फ कल्पना सोरेन से ही लड़ाई हो रही है, वहां पर नलिन सोरेन तो कैंडिडेट हैं, सीता सोरेन को लड़ना पड़ रहा है बसंत सोरेन से भी, यानी अपने छोटे देवर से भी लड़ना पड़ रहा है। पिछले तीन महीने से बसंत सोरेन कैंप किए हुए हैं दुमका में और हर युवा वर्ग के साथ, बुद्धिजीवी वर्ग के साथ वो बैठक कर रहे हैं, उनके पास जा रहे हैं। और एक जो झारखंड मुक्ति मोर्चा का जो वोट बैंक था वहां पर, उसको किस तरह से एकत्रित किया जाए, किस तरह से झारखंड मुक्ति मोर्चा पिछले कहां, पिछली मर्तबा कहां चूक हुई थी, जो गुरुजी को चुनाव हारना पड़ा था वहां से, इन सारे विषयों को लेकर के बसंत सोरेन लगातार वहां पर कैंप करके उस पर जो कमी थी उसको कैसे पूरी की जाए इस बार के चुनाव में, उस पर वो काम कर रहे हैं। खास करके युवा वर्ग के बीच में और ग्रामीण क्षेत्रों में वो लगातार जनसंपर्क किए हुए हैं। लेकिन यहां मुद्दा उठ जाता है, जो घर की लड़ाई थी अब सीधे तौर पर चुनावी मैदान में दिख रही है। घर की लड़ाई, जेठानी देवरानी की लड़ाई जो है अब सीधे तौर पर दुमका के रण में देखने को मिल रहा है। दुमका के रण में भले ही कल्पना सोरेन वहां कैंडिडेट नहीं हो, लेकिन झारखंड मुक्ति मोर्चा की सबसे बड़ी चेहरे के रूप में वो वहां पर अपना दायित्व निभा रही हैं, स्टार प्रचारक के रूप में दायित्व निभा रही हैं। और एक तरह से कहा जाए कि जो एक स्थिति बनी थी हेमंत सोरेन के जेल जाने के बाद, गुरुजी के अस्वस्थ होने के बाद, उस स्थिति को पूरी तरह से कल्पना सोरेन ने पाट दिया है। कल्पना सोरेन हर उस चीज को टच कर रही है जो सीधे तौर पर लोगों की सहानुभूति से जुड़ा हुआ है। मंच पर जाती हैं तो जो बड़े बुजुर्ग होते हैं उनको पैर छू के प्रणाम करती हैं, युवाओं के बीच जाती हैं उनके साथ सेल्फी लेती हैं, उनके बीच में बातें करती हैं, भीड़ में जाकर के लोगों से मिल रही हैं। और जो मुद्दा लेकर के वो उठी है, खास करके जो मूलवासी और ट्राइबल्स का मुद्दा, क्योंकि कल की ही बात है, कल ही उनसे जब पूछा गया बांग्लादेशी घुसपैठ के बारे में, तो उन्होंने वहां पर जो जवाब दिया, वो जवाब अगर आप देखेंगे तो वो जवाब उन्होंने सिर्फ झारखंड के परिप्रेक्ष्य में नहीं दिया, उन्होंने कहा हिंदुस्तान में है और हिंदुस्तान के सभी लोगों के लिए वो काम कर रही हैं। झारखंड तो है ही, यहाँ के मूलवासी लोग हैं, आदिवासी लोग हैं, लेकिन साथ ही साथ जो है काम जो है सो पूरे हिंदुस्तान में कोई अलग नहीं है। यानी जिस चीज को लेकर के भाजपा के द्वारा उनके ऊपर अटैक किया जाता है, जिन मुद्दों पर भाजपा उनके ऊपर अटैक करती है, उस मुद्दे का जवाब वो देती आ रही है। परिवारवाद का जो की जो बात कही जाती है उसका भी जवाब वो दे रही हैं।
दुमका संसदीय क्षेत्र के इतिहास को अगर आप देखेंगे, पिछले चुनाव में दिसम गुरु शिबू सोरेन को सुनील सोरेन ने हराया था। अगर आप उस मार्जिन को देखेंगे तो वो मार्जिन था सैंतालीस हजार पांच सौ नब्बे वोट का। सैंतालीस हजार पांच सौ नब्बे वोट से सुनील सोरेन चुनाव जीते थे। और अगर उनके वोट को आप देखेंगे तो bjp को उस समय जो वोट आया था 2019 में, वो वोट था 47.26% और वहीं jmm को आया था 42.63%। 2014 में jmm को आया था 37.19% और bjp को आया था 32.86% और jmm जो है सो उनचालीस हजार तीस वोट के अंतर से चुनाव जीत गया था। दिसम गुरु शिबू सोरेन चुनाव जीते थे 2014 में। दुमका लोकसभा का गठन उन्नीस सौ बावन में हुआ। छह विधानसभा वाले सीट पर ये जो लोकसभा क्षेत्र है छह विधानसभा का है। शिकारीपाड़ा से नलिन सोरेन विधायक हैं जो दुमका जिले में आता है, jmm से विधायक हैं। नाला से रविंदर महतो विधायक हैं, वो भी jmm से हैं। जामताड़ा से इरफान अंसारी विधायक हैं, वो congress से हैं। नाला और जामताड़ा विधानसभा क्षेत्र जामताड़ा जिले में आता है। वहीं दुमका सदर जो है, दुमका से वहां से बसंत सोरेन jmm के विधायक हैं। जामा से सीता सोरेन jmm से चुनाव जीती थी, अभी भाजपा की कैंडिडेट हैं, दुमका जिला के अंतर्गत आता है। और देवघर जिला का जो एक विधानसभा सीट पड़ता है सारठ, वहां से रणधीर सिंह bjp से हैं। अगर विधानसभा वार भी अगर आप देखते हैं तो जो चार सीटें यहां पर रिजर्व हैं शेड्यूल ट्राइब्स के लिए, जो चार सीटें रिजर्व हैं, चारों ही सीटों पर झारखंड मुक्ति, तीन सीटें रिजर्व हैं शेड्यूल ट्राइब्स के लिए और तीनों ही सीटों पर झारखंड मुक्ति मोर्चा का कब्जा है। नाला सीट पर भी जो जनरल सीट है वहां पर रविंद्र महतो जो स्पीकर हैं वो चुनाव जीते हुए हैं। इरफान अंसारी congress के जामताड़ा से, यानी छह में से पांच विधानसभा सीटों पर आईएनडीआईए गठबंधन का कब्जा है और एक सीट पर सारठ में रणधीर सिंह जो भाजपा के हैं उनका कब्जा है। आप अगर देखेंगे तो उन्नीस सौ बावन में पॉल सोरेन congress से यहां से चुनाव जीते थे। उन्नीस सौ सत्तावन में देवी सोरेन झारखंड पार्टी से यहां से चुनाव जीते थे। उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ सड़सठ और उन्नीस सौ इकहत्तर में एससी बेसरा चुनाव जीते थे congress पार्टी से। उन्नीस सौ सतहत्तर में बटेश्वर हेम्ब्रम जनता पार्टी से चुनाव जीते थे। उन्नीस सौ अस्सी में शिबू सोरेन पहली मर्तबा यहां से झारखंड मुक्ति मोर्चा के टिकट पर चुनाव जीते। और इसके बाद उन्नीस सौ चौरासी में पृथ्वी चंद्र किस्कू चुनाव जीते थे congress के। लेकिन इसके बाद जो गुरुजी का निकला, जो रथ निकला, विजय रथ निकला, वो जा करके उन्नीस सौ अंठानवे में थमा, यानी उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ इक्यानवे और उन्नीस सौ छियानवे में लगातार तीन बार शिबू सोरेन jmm से चुनाव जीते।
उन्नीस और उन्नीस सौ निन्यानवे में बाबूलाल मरांडी bjp से चुनाव जीते, फिर 2002, 2004, 2009 और 2014 में शिबू सोरेन झारखंड मुक्ति मोर्चा से चुनाव जीते। 2019 में सुनील सोरेन भारतीय जनता पार्टी से चुनाव जीते। यानी आठ बार गुरुजी वहां से सांसद रह चुके हैं। यानी कह सकते हैं गुरुजी का गढ़, गुरुजी की रणभूमि, गुरुजी का कर्म क्षेत्र दुमका रहा है। और भारतीय जनता पार्टी के तरफ से जो फैलाया जा रहा है कि नेमरा का रहने वाला व्यक्ति आकर के यहां से चुनाव जीतता है, तो लेकिन इस बार नेमरा का व्यक्ति नहीं है, इस बार शिकारीपाड़ा का व्यक्ति है जो झारखंड मुक्ति मोर्चा से चुनाव लड़ रहा है। और आप देख रहे होंगे, हमारे विजुअल में देख रहे होंगे किस तरह से लोगों को आकर्षित करने के लिए सीता सोरेन भी जा करके टी स्टॉल में चाय बना करके लोगों को पिलाती हैं, उनसे बातें करती हैं, उनके बीच जाती हैं, वो भी पूरी कोशिश कर रही हैं। लेकिन अभी तक जो सीन है, अब तक के जो सीन है, वो सीन बता रहे हैं कि अपर हैंड झारखंड मुक्ति मोर्चा का है। कई तरह के आरोप भी लगाए गए नाला में, जिस तरह से आ, सीता सोरेन की पुत्री के साथ अभद्र व्यवहार किया गया था, वहां पर जो चीजें घटनाएं घटी थी, उसके बाद से चुनाव आयोग तक वो मामला आया, स्पीकर का नाम लिया गया उसमें कि स्पीकर के इशारे पर ही इस तरह से काम कराया जा रहा है। इसके बावजूद जब से कल्पना सोरेन ने कमान संभाली है वहां पर, जबकि प्रधानमंत्री मोदी का भी कार्यक्रम कल ही दुमका में हुआ, 28 तारीख को ही दुमका में हुआ, इसके बावजूद एक माहौल बना था, प्रधानमंत्री के आने के बाद माहौल बना, लेकिन ग्रामीण क्षेत्र में वो माहौल नहीं दिख रहा है। ग्रामीण क्षेत्र में अभी भी भाजपा काफी पीछे दिखाई दे रही है। जो ग्राउंड रिपोर्ट हमारे संवाददाताओं से जो बातें हुई, उसमें जो बातें छनकर सामने आ रही है कि संथाल वोटर्स जो हैं, जो लगभग आपके 40 परसेंट के करीब में वहां पर ट्राइबल वोट हैं, इन 40 परसेंट वोट में जो है सो कितना सीता सोरेन अपने बूते से सेंधमारी कर सकती है, ये देखना होगा, ये चुनाव को प्रभावित करेगा। लेकिन जो आदिवासी वोट है, जो संथाल का वोट है, वो वोट पूरी तरह से जाता हुआ दिख रहा है झारखंड मुक्ति मोर्चा की ओर। हाँ, ये बातें एक सामने आ रही हैं वहां पर कि उसी में ट्राइबल में भी बांग्ला भाषी लोग भी वहां पर, और बांग्ला भाषी जो हैं उसका उसका रुझान जो है सो भाजपा के पक्ष में बताया जा रहा है कि जो बांग्ला भाषी लोग हैं उनका रुझान भाजपा के पक्ष में जा रहा है। लेकिन बावजूद इसके अगर आप देखें तो मुस्लिम आबादी चौदह दशमलव तीन छह फीसदी है, जो भाजपा के लिए कह सकते हैं एक मुश्त वोट जो है सो भाजपा के खिलाफ में जाने वाला ये है। ईसाई मतदाता तीन दशमलव पांच तीन फीसदी है, ये भी किसी हालत में भाजपा की ओर नहीं आएगा। ओबीसी में यादव, खास करके जो आपके नाला विधानसभा क्षेत्र है वहां पर इसकी संख्या है, मसलिया में, मसलिया ब्लॉक में यादवों की संख्या है, अच्छी खासी संख्या है ओबीसी में, वैश्य की संख्या है अच्छी खासी ओबीसी में। तो यादवों को लेकर के भी ये कहा जा रहा था पहले कि वो भाजपा के पक्ष में थे, और अभी भी कहा जा रहा था कि उनका रुझान भाजपा की ओर है, लेकिन रविंद्रनाथ महतो मजे हुए नेता है, तीन टर्म के विधायक है, वहां से स्पीकर भी है, वो नाला क्षेत्र को संभाले हुए हैं और उस क्षेत्र में उनकी अच्छी पकड़ है और इसका फायदा भी झारखंड मुक्ति मोर्चा को वहां पर मिलता हुआ दिख रहा है। और खुद स्पीकर जब चुनाव प्रचार करने निकल गए और ये उनका ये बयान आया, जब उनसे पूछा गया कि आप तो स्पीकर है, एक संवैधानिक पद पर हैं, तो उन्होंने कहा कि स्पीकर के साथ साथ वो झारखंड मुक्ति मोर्चा के विधायक भी हैं, कार्यकर्ता भी हैं और चुनाव है तो उस माहौल में वो जाएंगे। अगर अपना चुनाव लड़ना होगा तो उस समय भी वो स्पीकर रहेंगे, क्या उस समय वो प्रचार नहीं करेंगे? इस तरह की बातें उनके द्वारा कही गई थी और लगातार वो अपनी भी क्षेत्र में डटे हुए हैं। जामतारा में Congress विधायक इरफान अंसारी मोर्चा संभाले हुए हैं। उनके पिता फुरकान अंसारी का अच्छा खासा प्रभाव उस क्षेत्र में है और वहां पर भी जामतारा विधानसभा क्षेत्र में भी आ, जो मजबूत स्थिति अगर बताई जा रही है तो वो मजबूत स्थिति बताई जा रही है झारखंड मुक्ति मोर्चा की। शिकारीपारा में और दुमका में भी झारखंड मुक्ति मोर्चा की मजबूत स्थिति मजबूत बताई जा रही है। जामा और सारठ विधानसभा क्षेत्र में भाजपा की स्थिति झारखंड मुक्ति मोर्चा की तुलना में काफी मजबूत दिखाई दे रही है, जो अब तक के रिपोर्ट आए हुए हैं। लेकिन है कि चार छह में से चार विधानसभा क्षेत्र में अगर अपर हैंड झारखंड मुक्ति मोर्चा होता है तो सवाल तो बनते हैं। सवाल इसलिए भी बन रहे हैं कि जो जानकारी मिल रही है कि भाजपा के अंदर भी कुछ न कुछ गुटबाजी चल रही है। वहां पर सुनील सोरेन के टिकट मिलने के बाद फिर टिकट कट जाने से एक स्थिति अलग बनी हुई है भाजपा खेमे में भी। चूंकि सुनील सोरेन पांच साल से लगातार सांसद है, वहां से वो विधायक भी रह चुके हैं जामा से, उनकी भी पार्टी कार्यकर्ताओं के बीच में उनके भी अपने समर्थक हैं, उनके बीच में उनकी अच्छी पकड़ है और उनकी भी नाराजगी सामने आ रही है कि वो भी पूरी तरह से खुलकर जो है सो मैदान में नहीं है, चुनावी मैदान में नहीं है, क्योंकि उनके साथ एक समस्या ये है कि अगर सीता सोरेन जीतती है तो ठीक, और अगर किसी कारणवश चुनाव नहीं जीत पाती है फिर वो जामा से ही चुनाव लड़ेंगी, तो उनके लिए जो है सो स्थिति विकट हो जाएगी। युवा है, राजनीतिक करियर लंबा है और ऐसे में अगर अभी से उनको किनारे किया जा रहा था तो ये बातें उनको लगी हुई है। हालांकि पार्टी की ओर से कोशिश की गई, वो उसके बाद काम भी कर रहे हैं, लेकिन ये होता है कि खुलकर काम करना और अनमने ढंग से काम करना, इसका अंतर होता है और ये कहीं ना कहीं प्रभावित करता है चुनाव को भी। सीता सोरेन लगातार अपनी बेटियों के साथ जाती हैं, बेटियां उनकी कहानी बताती हैं किस तरह से उनकी चाची उनके साथ व्यवहार करती थी, खाना नहीं मिलता था, खिड़की की दीवार के पास खड़ी रहती थी, कई तरह की बातें सामने आ रही है, सोशल मीडिया पर कई तरह के बयान चल रहे हैं। बावजूद इसके जिस ताकत के साथ कल्पना सोरेन लगी हुई है चुनावी मैदान में। जिस तरह से आप वीडियो में भी देख सकते हैं, जो हमारा विजुअल चल रहा है उसमें देख सकते हैं कि किस तरह जनता के बीच वो खुद को समर्पित कर दी हैं। और जो हेमंत सोरेन की कमी थी, जो कहा जा रहा था कि संथाल में अगर गुरुजी और हेमंत सोरेन नहीं जाएंगे तो वो फतेह भाजपा वहां पर फतेह कर जाएगी, अब वो सीन कल्पना सोरेन अपने कंधे पर बागडोर उठा के वो सीन वहां नहीं रहने दी है। इसमें कोई दो राय नहीं बचता है। लोगों का रुझान उनके साथ दिख रहा है, लोगों का जुटान उनके साथ दिख रहा है। हर जगह, हर क्षेत्र में जहां वो जा रही हैं संथाल परगना की, वहां उनको अच्छा रेस्पॉन्स मिल रहा है, पब्लिक का, जनता का रिस्पॉन्स मिल रहा है। और एक मोदी की नाव पर सवार होकर के, मोदी के रथ पर सवार होकर के जो भाजपा चौदह की चौदह सीटें जीतने का सपना देख रही है एनडीए, उसमें संथाल में पलीता लगता हुआ दिख रहा है। जो अब तक के दृश्य सामने आ रहे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है कि बाबूलाल मरांडी का भी कर्म क्षेत्र रहा है संथाल परगना, और दुमका से वो दो दो मर्तबा सांसद रहे हैं। उसके बाद भी वो चुनाव जीते, झारखंड विकास मोर्चा के बैनर तले चुनाव जीते, डेढ़ दो लाख के करीब में वोट भी लाया उन्होंने, उनका भी, उनकी भी अच्छी पकड़ है। लुइस मरांडी भाजपा से वहां से विधायक रह चुकी हैं, रघुवर दास की सरकार में मंत्री रही थी, उनकी भी दुमका विधान लोक विधानसभा क्षेत्र में अच्छी पकड़ है, काफी दिनों से भाजपा संगठन से जुड़ी हुई हैं। लेकिन इसके बाद भी जो इस पार्किंग जनता का दिख रहा है, जो रुझान जनता का दिख रहा है, वो अधिकांश रुझान जो है शहरी क्षेत्र को अगर छोड़ दे, अगर आप देखेंगे वहां पर शहरी क्षेत्र में एक जामताड़ा जिला मुख्यालय और दुमका उपराजधानी है। इसके बाद अधिकांश 70 परसेंट से ज्यादा एरिया, 80 परसेंट के करीब एरिया जो है वो ग्रामीण क्षेत्र का है और 40 फीसदी आबादी जो है सो शेड्यूल ट्राइब्स की वहां पर है। और वो शेड्यूल ट्राइब्स हैं जो इसमें अधिकांश अभी भी तीर धनुष को ही अपना चुनाव चिन्ह मानते हैं, वो नाम नहीं जानते हैं नेता का, चुनाव चिन्ह उनको याद है, उस पर काम करते हैं। और इस स्थिति में भी पिछले चुनाव में 2019 के चुनाव में सुनील सोरेन चालीस हजार से ज्यादा मतों से सैंतालीस हजार पांच सौ नब्बे वोट से चुनाव जीते थे और गुरुजी को हराया था। तो इसके बाद अब सीता सोरेन का क्या होता है रुख, सीता सोरेन को कितना लोगों का समर्थन मिलता है, ये देखना दिलचस्प होगा। साथ ही साथ जो स्थिति बन रही है उस स्थिति में अगर अभी तक की जो दृश्य बन रहे हैं, क्योंकि अब सारा कुछ टिका हुआ बूथ मैनेजमेंट पर, और बसंत सोरेन लगातार बूथ मैनेजमेंट का ही काम वहां रहकर देख रहे हैं। बूथ पर जाकर बूथ को किस तरह से मजबूत किया जाए उसका काम वो देख रहे हैं, लगातार वो काम देख रहे हैं, उसमें लगे हुए हैं। और युवा झारखंड मुक्ति मोर्चा का उन्होंने नेतृत्व भी किया है, तो उनके साथ युवाओं का जुटान भी है। सरकार में मंत्री हैं तो जाहिर है लोगों का जुटान उनके साथ होगा।
और गुरुजी के पुत्र का पुत्र है तो ये भी एक बड़ा उनके साथ जो है सो एक बड़ा बैनर है उनके पीठ पर कि वो गुरुजी के छोटे सुपुत्र हैं, राज्य सरकार में मंत्री हैं। इसका भी फायदा उनको जनता के बीच जाने में मिल रहा है, जनता के बीच जाकर के उनको देखा जा रहा है। ये कहा जा रहा था कि कल्पना सोरेन को उस तरह से रेस्पॉन्स नहीं मिलेगा, लेकिन कल्पना सोरेन को भी अच्छा रेस्पॉन्स मिल रहा है वहां पर। हम मैंने तो साफ तौर पर बताया आपको कि वहां तो ऐसा प्रतीत हो रहा है दुमका में नलिन सोरेन कम कैंडिडेट हैं, लेकिन चुनाव वो नहीं लड़ रहे हैं, चुनाव कल्पना सोरेन लड़ रही है। और कल्पना सोरेन जिस तरीके से काम कर रही हैं जाकर के दुमका में, जिस तरह से रौंदा है दुमका को, मोदी की गारंटी के बाद भी जो स्थिति दिख रही है वहां पर, और इसमें अगर देखेंगे कि साफ तौर पर अगर कहा जाए दुमका में काम आता नहीं दिख रहा है, मोदी की गारंटी, कल्पना की दहाड़ ने सीता की कर दी हवा टाइट, ये दृश्य वहां पर साफ तौर पर नजर आ रहा है। एक रोमांचक मुकाबले की ओर दुमका बढ़ रहा है और कह सकते हैं गुरुजी की गढ़ दुमका में रोचक मुकाबला हो गया है। और इस रोचक मुकाबला में जीत किसके सिर पर जाती है, किसको सेहरा बनता है वहां पर, क्या नलिन सोरेन जो है, जो सात बार के शिकारी पारा के विधायक है, वो गुरुजी का उत्तराधिकारी दुमका में बनेंगे, या फिर गुरुजी की बड़ी बहू जो भाजपा के बैनर तले वहां से चुनाव लड़ रही है वो चुनाव जीतेंगे। ये दृश्य वहां पर बना हुआ, यानी पूरी तरह से कह सकते हैं कि आसान राह नहीं दिख रहा है भारतीय जनता पार्टी का। और ऐसे में अगर मोदी जी के आने के बाद, प्रधानमंत्री मोदी के आने के बाद, क्योंकि बार-बार मैं इस चीज को कह रहा हूं कि मोदी जी के आने के बाद ही झारखंड में जो भी सीटें आपको दिखेंगी भारतीय जनता पार्टी की, ये कहने में मुझे कोई गुरेज नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी को अगर सीटें आएंगी झारखंड में तो उसके पीछे सबसे बड़ा हाथ है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का है और उनके नाम पर लोग वोट दे रहे हैं। अभी भी कैंडिडेट के नाम पर जो है सो कैंडिडेट, चाहे वो किसी भी क्षेत्र का कैंडिडेट हो, किसी भी लोकसभा क्षेत्र का कैंडिडेट हो, जो पिछले बार से कई मर्तबा से जो विधायक सांसद भी रहे हुए हैं, उनको भी अगर देख लिया जाए तो कैंडिडेट के प्रति लोगों का रुझान नहीं दिख रहा है। रुझान है तो सिर्फ मोदी मैजिक के को लेकर के भाजपा के पक्ष में रुझान दिख रहा है और यही वजह है कि हर जगह सीट जो है सो खुलकर सामने नहीं आ रहा है कि भारतीय जनता पार्टी एक क्लीन स्वीप इस सीट पर कर रही है, ऐसा माहौल नहीं दिख रहा है। खास करके ट्राइबल सीट पर तो और विषम स्थिति दिखाई दे रही है। जो पांच ट्राइबल की रिजर्व सीटें हैं वहां पर और विकट स्थिति दिख रही है। चूंकि दुमका जो है सो भारतीय जनता पार्टी के लिए भी प्रतिष्ठा का सीट बना हुआ है और वहीं झारखंड मुक्ति मोर्चा के लिए भी प्रतिष्ठा का सीट बना हुआ है। इस प्रतिष्ठा की लड़ाई में देखना यह होगा कि जीत किसकी होती है, किसके सिर पर सेहरा सजता है, ये देखना दिलचस्प होगा। चार जून को ही पता चलेगा। लेकिन अब तक की जो ग्राउंड रिपोर्ट सामने आ रही है, अपर हैंड वहां पर झारखंड मुक्ति मोर्चा दिख रहा है। आप हमारे साथ जुड़े रहें, हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
आप देख रहे हैं Live7.